हेलो बच्चों, तो आज हम एक पेपर सॉल्व कर रहे हैं। पेपर है हमारा AIATS का बच्चों, all India Aakash test series, जो 11th क्लास का हुआ था और बुकलेट कोड है बच्चों डी, जिसके अंदर हमें Chemistry का जो पेपर सॉल्व करना है। और Chemistry का सिलेबस था बच्चों some basic concepts of chemistry and structure of atom, मतलब आपके फर्स्ट और सेकंड चैप्टर जो है आपके सिलेबस है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, the number of S electron in C L minus is not equal. बच्चों अच्छे से देखो क्या लिखा है, is not equal to the number of electron in which of the following. तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, जो सी एल माइनस है उसके अंदर एस में इलेक्ट्रॉन कितने हैं वो हम कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए बच्चों क्या आते हैं वो, सी एल माइनस का हम कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। सी एल माइनस का कॉन्फ़िगरेशन बच्चों क्या हुआ, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. Three P six क्यों बच्चों, क्योंकि सी एल माइनस है, इलेक्ट्रॉन कितने हो चुके हैं टोटल 18। लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें एंटर होगा, थ्री पी के अंदर। तो इसमें एस में इलेक्ट्रॉन कितने हुए बच्चों, 2 इधर, 2 इधर और 2। तो एस इलेक्ट्रॉन बच्चों कितने बने, एस इलेक्ट्रॉन बने बच्चों इसके अंदर 6। ठीक है बच्चों, इसी तरह से वन बाय वन सभी में चेक करते हैं कि इसके अंदर जो है इक्वल नहीं है, वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है कोबाल्ट, और कोबाल्ट में क्या है बच्चों, प्लस थ्री। कोबाल्ट प्लस थ्री में पूछा है जो डी में इलेक्ट्रॉन है वो हमें देखने हैं। तो कोबाल्ट के अंदर बच्चों कॉन्फ़िगरेशन होता है हमारा क्या, argon four S two three D seven, लेकिन प्लस थ्री है तो 3 इलेक्ट्रॉन मुझे हटाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर क्या हो गया बच्चों, फोर एस जीरो और ये हो गया थ्री डी सिक्स। इसका मतलब क्या हुआ कि आपके पास जो डी में इलेक्ट्रॉन है वो कितने आ गए, 6, और हमें 6 के इक्वल नहीं चाहिए। इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन नहीं होगा। नियॉन में देखते हैं बच्चों, जो नियॉन है, नियॉन के अंदर आपको देखना है पी के इलेक्ट्रॉन। कॉन्फ़िगरेशन लिखा हमने one S two, two S two, two P six. P में बच्चों इलेक्ट्रॉन कितने हैं यहाँ पर, 6 है। तो अगेन क्या हो चुका है, जो पी के इलेक्ट्रॉन है वो 6 हो चुके हैं, ये भी हमारा आंसर नहीं है। नेक्स्ट है बच्चों के प्लस। के प्लस में देखना है मुझे एस इलेक्ट्रॉन। के प्लस में हमें देखना है बच्चों एस इलेक्ट्रॉन। तो पोटेशियम लिया हमने, पोटेशियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं बच्चों one S two, two S two, two P six, three S two, three P six और फोर एस वन।
क्वेश्चन जो था हमारा वो के प्लस का था, तो इसमें से मैंने इस वाले इलेक्ट्रॉन को हटा दिया। अब हम चेक करते हैं इलेक्ट्रॉन एस में टू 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 कितने आए इलेक्ट्रॉन बच्चों, सिक्स। इसका मतलब क्या हुआ, ये भी हमारा आंसर नहीं है। तो अब लास्ट जो बचा बच्चों क्या है, ये भी आंसर नहीं है। एक बार फ्लोरीन को देख लेते हैं। फ्लोरीन के अंदर पी इलेक्ट्रॉन, तो फ्लोरीन का कॉन्फ़िगरेशन होता है बच्चों one S two, two S two, two P five, और पी में इलेक्ट्रॉन कितने हैं बच्चों यहाँ पर फाइव। इसका मतलब जो हमारा आंसर है वो क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर बच्चों, हमारा आंसर क्या हो गया, फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि हमें जो निकालना था क्या कि सी एल माइनस के अंदर जो एस इलेक्ट्रॉन है वो जो है किसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर नहीं है, जो हर ऑप्शन में दे रखा था। इसमें डी इलेक्ट्रॉन निकालना था, इसमें पी इलेक्ट्रॉन, इसमें एस इलेक्ट्रॉन, इस सब में कितने कितने इलेक्ट्रॉन आए, सिक्स ही आए, तो ये हमारे आंसर नहीं होंगे। फ्लोरीन के अंदर कितना है बच्चों पी के इलेक्ट्रॉन, फाइव, तो वही हमारा आंसर है। क्लियर बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत के लिए निम्न में से कौन सा व्यंजक गलत है। तो बच्चों हाइजेनबर्ग के अकॉर्डिंग हम क्या-क्या देखते हैं। फर्स्ट जो है delta E into delta T, energy और टाइम के अंदर हम रिलेशन लिखते हैं delta E into delta T greater than equal to H upon four pi. तो ये वाला रिलेशन तो बच्चों चलता है, ये तो करेक्ट है। नेक्स्ट पे आते हैं हम delta P into delta X, जो मेन हमारा रिलेशन है delta X into delta P greater than equal to H upon four pi, ये भी हमारा चलता है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। थर्ड को देखते हैं। थर्ड में देखो बच्चों क्या किया, जो delta X into delta V कर दिया, इसका मतलब मैं डेल्टा पी की वैल्यू रख दूं यहाँ पर, M delta V greater than H upon four pi, और इस एम को बच्चों मैं यहाँ पर ले जा सकता हूँ, फॉर्मूला क्या बन जाएगा, delta X into delta V greater than equal to H upon four pi M, और ये थर्ड ऑप्शन दे रखा है, तो ये भी हमारा क्या है रिलेशन चलता है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। तो जो फोर्थ ऑप्शन है ये हमारा आंसर है, ये रिलेशन रॉन्ग है। क्लियर बच्चों, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड बढ़ते हैं। क्वेश्चन है for a D six electronic configuration Hund's rule is not followed. बच्चों हंड्स रूल क्या कहता है कि जो डीजनरेट ऑर्बिटल्स है उसमें electron one by one same direction में फिल होंगे, उसके बाद उनकी पेयरिंग हम स्टार्ट करेंगे। तो देखो बच्चों इसके अंदर क्या कर रखा है, फर्स्ट के अंदर फाइव इलेक्ट्रॉन एक ही डायरेक्शन में, देन नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग की है, तो ये भी करेक्ट है, क्योंकि इसके अंदर जब हम पेयरिंग करेंगे तो ये ज़रूरी नहीं है कि यहीं से फिल करें, यहाँ से यहाँ से, किसी से भी स्टार्ट कर सकते, तो फर्स्ट तो करेक्ट है। फिर सेकंड देखा हमने, इसमें क्या हुआ, जो फाइव इलेक्ट्रॉन है बच्चों देखो one two three four five, ये सेम डायरेक्शन में एक जो इलेक्ट्रॉन है फिर क्या हो गया डिफरेंट डायरेक्शन में और पेयरिंग हो गई, ये भी करेक्ट हुआ। थर्ड वाला देखें, थर्ड वाले में देखो ये अपवर्ड देखा, ये भी अपवर्ड, ये भी अपवर्ड, यहाँ पे आके बच्चों ये क्या हो गया रॉन्ग, तो ये वाला जो है डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन नहीं है और हमारा आंसर क्या हो गया बच्चों यही होने वाला है। क्लियर बच्चों, तो आंसर क्या हो गया हमारा थर्ड ऑप्शन।
Next question, work function for few metals are given. और हमें क्या पूछा है बच्चों कि which metal electron will be most easily ejected, किसमें से इलेक्ट्रॉन सबसे आसानी से निकल जाएगा। तो बच्चों हम बात करें W equal to formula तो हम लिखते हैं एच न्यू नॉट, और अगर हम बात करें ये W जो है मेटल पे डिपेंड करता है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। अगर हम बात करें आयनाइजेशन एनर्जी की, तो आयनाइजेशन एनर्जी अगर ज़्यादा होती है तो इलेक्ट्रॉन आसानी से नहीं निकलता है, अगर आयनाइजेशन एनर्जी कम है तो इलेक्ट्रॉन इजीली निकल जाता है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो डायरेक्टली वैल्यू वर्क फंक्शन की ही दे रखी है, तो वर्क फंक्शन की वैल्यू सबसे मिनिमम किसके लिए है, देखो सबसे मिनिमम जो हमें दिखेगा 2.25, पोटेशियम हुआ है नहीं, तो आंसर क्या आएगा बच्चों इसका, पोटेशियम। आंसर क्या जाएगा इसका, पोटेशियम। क्लियर बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परमाणु में क्वांटम संख्या n equal to three and M L equal to plus one वाले इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या। बच्चों n अगर प्लस थ्री है तो L क्या हो सकता है, L बच्चों फॉर्मूला पढ़ते हैं zero to N minus one, मतलब जीरो टू प्लस टू आप कह सकते हो, जीरो वन टू। अब हम बात करें M L equal to plus one, तो बच्चों L अगर जीरो है तो M का फॉर्मूला होता है minus L two plus L, ये हम फॉर्मूला देखते हैं। तो L अगर जीरो है तो बच्चों M भी जीरो होगा, इसका मतलब इसके अंदर m equal to plus one तो कैसे भी नहीं आ सकता, तो ये वाला केस हट गया। बचा क्या, L equal to one. तो L equal to one से बच्चों क्या मिलेगा, m equal to minus one zero plus one. Total हम कह सकते हैं थ्री ऑर्बिटल्स हमें मिलेंगे, जिसमें से एक ऑर्बिटल के लिए m क्या होगा, प्लस वन, और एक ऑर्बिटल में बच्चों क्या होगा, टू इलेक्ट्रॉन यहाँ पर फिल हो सकते हैं। ये केस कौन सा हुआ, जब L क्या है, वन। इसी टाइप से मैंने L equal to to लिया तो बच्चों m क्या होगा, minus two minus one zero plus one plus two. इसमें भी क्या मिला बच्चों, m equal to plus one और m equal to plus one एक ऑर्बिटल है, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने फिल हो सकते हैं, टू। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए बच्चों, फोर। तो हमारा आंसर होगा बच्चों फोर। तो क्वेश्चन में क्या पूछा देख लो, maximum number of electron having quantum number. तो इन दोनों के लिए बच्चों क्या हो गया, इन टू इलेक्ट्रॉन और उन टू इलेक्ट्रॉन के लिए n की वैल्यू थ्री है, लेकिन L की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट है और हमें L कहा भी नहीं है, लेकिन m दोनों के लिए कितना लिया है, प्लस वन। आंसर क्या हो गया बच्चों, fourth option. Next question, क्वेश्चन है if the momentum of electron is increase to 4 times, momentum बच्चों 4 टाइम हम इंक्रीज कर रहे हैं, then the de Broglie wavelength क्या होगी? तो बच्चों लैम्डा इक्वल टू फॉर्मूला होता है एच अपॉन पी, और अगर मैं यहाँ पर मोमेंटम को, बच्चों देखो क्या है मोमेंटम, मोमेंटम को 4 टाइम अगर मैं इंक्रीज करूँ तो लैम्डा डैश क्या बनेगा, एच अपॉन फोर पी। क्या इसको मैं अगेन लैम्डा नहीं लिख सकता? तो ये हो गया लैम्डा अपॉन 4, इसका मतलब जो वेवलेंथ है वो 1/4 टाइम हो जाएगी। आंसर होगा क्या बच्चों, 1/4 ऑफ द इनिशियल वैल्यू। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है Bohr's model is not applicable for. तो बच्चों बोर मॉडल, बोर जो मॉडल होता है उसकी जो हम बात करते हैं वो अप्लाई होता है only for single electron system. तो हमें ये देखना है कि सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम कहाँ है, सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम। तो बच्चों एच ई प्लस आयन के अंदर भी इलेक्ट्रॉन देखा जाए तो इसमें 1 इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन एटम में भी इलेक्ट्रॉन 1, बी प्लस थ्री के अंदर भी इलेक्ट्रॉन 1, लेकिन लिथियम प्लस वन के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है बच्चों वो क्या है 2, क्योंकि लिथियम में होते हैं बच्चों 3 इलेक्ट्रॉन, प्लस चार्ज है 1, एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, कितने बचे इलेक्ट्रॉन 2। तो आंसर क्या होने वाला है बच्चों फोर्थ। मतलब लिथियम प्लस आयन पर बोर मॉडल जो है या आप कह सकते हो बोर थ्योरी अप्लाई नहीं हो सकती क्योंकि ये सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम नहीं है। ठीक बच्चों, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है ionization energy of H E plus ion in ground state, मतलब आद्य अवस्था में एच ई प्लस आयन की आयनन ऊर्जा मुझे बतानी है। तो बच्चों आयनन ऊर्जा की हम बात करें ये क्या होती है, आयनन ऊर्जा सिंपल हम बात करें कि आप क्या करो जो ई वन है उसका आंसर किस में दो, हमेशा बस प्लस में, क्या कह सकते हो उसका आंसर किस में कर दो, प्लस में, तो वही क्या बन जाती है आयनाइजेशन एनर्जी। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर एच ई प्लस के लिए, तो एच ई प्लस के लिए ई वन जो आती है बच्चों कितनी आएगी, minus thirteen point six into Z square, मतलब 2 का स्क्वायर हो गया बच्चों 4, 2 का स्क्वायर कितना हुआ बच्चों 4 हो चुका है 4, और एन कितना होगा बच्चों, एन 1 की बात चल रही है तो क्या होगा 1 का स्क्वायर, मतलब वो भी कितना है 1। इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं तो बच्चों आंसर आता है माइनस में 54.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लेकिन मैंने क्या कहा कि जो भी ई वन है उसको क्या करो, बस आंसर उसका प्लस में कर दो। तो आयनाइजेशन एनर्जी क्या हो गई बच्चों, प्लस 54.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन।
ऐसा क्यों कहते हैं? एक बहुत सिंपल सी बात है कि फर्स्ट जो है आप कह सकते हो फर्स्ट सेल की जो एनर्जी है minus fifty four point four electron volt है, इसको मैंने इतनी एनर्जी अगर मैं दे दूं तो क्या होगा, ये बच्चों कहाँ पहुंच जाएगा, एन इक्वल टू इनफाइनाइट, और एनर्जी हो जाएगी जीरो। और वही हम क्या कहते हैं कि इलेक्ट्रॉन को फर्स्ट सेल से क्या करना है, इनफाइनाइट पे ले जाने के लिए जो एनर्जी देते हैं हम, वही होती है हमारी आयनाइजेशन एनर्जी। तो आंसर क्या हो गया बच्चों, first option. Next question, hydrogen परमाणु में निम्नलिखित में से कौन सी संक्रमण के परिणाम स्वरूप उच्चतम ऊर्जा वाला फोटोन प्राप्त होगा? बच्चों क्वेश्चन अच्छे से देख लो, और क्वेश्चन में अगर बात की जाए तो मेथड बहुत लेंदी हो सकता है इसका, क्योंकि सभी के लिए आप एनर्जी निकालोगे, डेल्टा ई इक्वल टू जो हम कहते हैं दो का डिफरेंस निकालोगे दो सेल की एनर्जी का, वहाँ से आप चेक करोगे तो आंसर बहुत देर में आएगा। एक बहुत सिंपल सा शॉर्टकट या ट्रिक आप कह सकते हो, ट्रिक तो आप कह सकते हो, सिंपल ये भी कह सकते हो, एक ऑब्जर्वेशन है जो हम देखते हैं। तो जैसे ई वन जो होता है बच्चों, आपने अगर देखा हो, ये मैंने फर्स्ट सेल लिया और ये फर्स्ट सेल, ये हुआ बच्चों सेकंड सेल, इसके बाद मैंने दिखाया बच्चों यहाँ पर third cell, then fourth, fifth, ये हुआ सिक्स्थ, और इस टाइप से ये हो गया बच्चों इनफाइनाइट। ठीक बच्चों, अब हम बात करते हैं इसके अंदर जो डायग्राम है, डायग्राम ऐसा क्यों बनाया मैंने कि ये वाला गैप ज़्यादा है, ये कम, फिर कम, फिर कम, फिर कम होता जा रहा है। इससे बच्चों आपके बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर बहुत जल्दी आते हैं। ये गैप क्या बताता है कि जो एनर्जी का सबसे बड़ा गैप है बच्चों वो ये है, कौन सा, फर्स्ट और सेकंड का। एनर्जी की टर्म में बात करें तो बच्चों हाइड्रोजन के लिए फर्स्ट जो एनर्जी होती है फर्स्ट सेल में minus thirteen point six, then minus three point four, minus three point four, और फिर आती है minus one point five one, minus zero point eight five, कुछ इस तरह से बच्चों चलती है। तो जो क्वेश्चन है उससे आप अब डायरेक्टली आंसर निकाल सकते हो कि कहाँ पर एनर्जी मैक्सिमम रिक्वायर्ड होगी। अगर मैं बात करूं कि इनफाइनाइट से अगर वन तक ले जाना तो डिफरेंस कितने का है बच्चों, थर्टीन पॉइंट सिक्स, और इसमें से जो फर्स्ट और सेकंड का डिफरेंस है बच्चों वही कितना है, टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट का। इस डिफरेंस को अच्छे से देखो बच्चों, कितने का है, टेन पॉइंट टू। इसका मीनिंग क्या हुआ, टू से वन में जो एनर्जी का डिफरेंस है वो आप इनफाइनाइट से टू पर भी आ जाओगे तब भी कवर नहीं होगा।
वो डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, कौन सा, टू टू वन। तो आप आंसर देखो बच्चों क्या हुआ, हाईएस्ट एनर्जी थ्री टू वन, तो थ्री टू वन का आपको दिख ही गया, ये डिफरेंस तो बच्चों और ज़्यादा हो गया, हुआ है नहीं। Then six to two, six to two, तो सिक्स टू टू के अंदर बच्चों जब आप देखोगे तो सिक्स से आप टू में आओगे, यहाँ पर भी हम क्या कहने वाले हैं, एनर्जी का डिफरेंस क्या रहेगा, कम। क्योंकि एक बहुत सिंपल वे में मैंने बताया कि ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस आप इनफाइनाइट से टू पे भी आ जाओगे तब भी खत्म नहीं हो रहा, तब भी ये डिफरेंस कम रहेगा इसके कंपेयर में। तो इसका मतलब टू टू वन वाला डिफरेंस सबसे ज़्यादा है, सिक्स टू टू दिखाया, फाइव टू फोर ये तो वैसे ही स्मॉल है, infinite to four, infinite to four पे आ जाओ तब भी ये कम रहेगा। तो मैक्सिमम डिफरेंस कौन सा हुआ बच्चों, ये वाला। हालांकि ये ऑप्शन में नहीं दिया है, लेकिन हम इससे और ज़्यादा दे रखा है थ्री टू वन, तो आंसर कौन सा निकलेगा बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन। आंसर क्या आया बच्चों, फर्स्ट। आप सॉल्यूशन को देखो बच्चों, बहुत ही अच्छे से हम कह सकते हैं डाटा को ऑब्जर्व किया है बस, और आपका आंसर बहुत जल्दी आया। अदरवाइज हर एक में एनर्जी निकालनी होती तब जाके हम आंसर देते। तो इस क्वेश्चन से हमें ये समझना चाहिए कि जो फर्स्ट और सेकंड सेल की एनर्जी का डिफरेंस है वो इतना ज़्यादा है कि उसके बाद आप किसी भी सेल की एनर्जी का डिफरेंस निकाल लो, या आप इनफाइनाइट से टू में भी आ जाओगे तब भी वो डिफरेंस कम ही रहने वाला है। इसका मतलब टू टू वन का डिफरेंस सबसे ज़्यादा है। क्लियर बच्चों, आंसर आ गया फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। कॉपर प्लस टू आयन में उपस्थित अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बच्चों आपसे पूछी है। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो बच्चों कॉपर का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है आपके पास argon four S one three D ten. Copper का कॉन्फ़िगरेशन ये होता है, थोड़ा सा एक्सेप्शनल आप कह सकते हो, फुल फील्ड कॉन्फ़िगरेशन होता है इसमें। अब हम बात करें टू इलेक्ट्रॉन निकालने बच्चों, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, तो कॉपर प्लस टू क्या हो गया, argon four S zero three D nine. Three D nine के अंदर आप अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन देखना चाहते हो तो बच्चों ऑर्बिटल डायग्राम बना सकते हो, one two three four five six seven eight nine. तो अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आया बच्चों, वन। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, थर्ड ऑप्शन। क्लियर बच्चों, आंसर आ गया हमारा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी परमाणु के एक उपकोष में कक्षकों की अधिकतम संख्या के लिए निर्धारण के लिए व्यंजक है, या आप कह सकते हो maximum number of orbitals in a subshell. तो बच्चों सबसेल की बात करते हैं तो हम आते हैं एल पर, और जब बात आती है ऑर्बिटल्स की तो हम जाते हैं एम पर, और आपको पता है एम का फॉर्मूला माइनस एल टू क्या होता है, प्लस एल होता है नहीं बच्चों, फॉर्मूला ये होता है। तो अगर मुझे ऑर्बिटल का नंबर अगर बताना है तो आप फॉर्मूला लिख सकते हो क्या, टू एल प्लस वन।
Two L plus one. एक वैल्यू रख के देख सकते हो, जैसे सपोज करो हमने लिया पी सबसेल, पी सबसेल, तो पी सबसेल के लिए एल होता है बच्चों वन, तो ऑर्बिटल्स कितने होंगे यहाँ पर देखो, ऑर्बिटल्स हो जाएंगे कितने, two into one plus one, answer कितना आया थ्री। और पी सबसेल में थ्री ही ऑर्बिटल होते हैं, P X P Y P Z. Clear बच्चों, आंसर क्या आ गया हमारा two L plus one. Clear बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सिक्सटी टू क्वेश्चन है, magnetic moment of three point eight seven Bohr magneton is given by. बच्चों आपको देखो म्यू की वैल्यू दी हुई है, म्यू कितना दिया है थ्री पॉइंट एट सेवन, और बात की जाए म्यू के लिए हम एक फॉर्मूला लिखते हैं under root N into N plus two Bohr magneton. लेकिन एक शॉर्टकट भी हम पढ़ते हैं क्या कि म्यू की वैल्यू अगर गिवन है डेसिमल के अंदर तो जो फर्स्ट डिजिट होती है ये वाली, जो फर्स्ट डिजिट है यही डिजिट हमारी क्या होती है बच्चों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एन को बताती है। तो क्या सीधा सीधा आंसर नहीं आया बच्चों की एन कितने हो गए थ्री, मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना हो गया थ्री। तो चलो अब ऑप्शन में चेक करते हैं। मैंने चेक किया फोर्थ ऑप्शन क्रोमियम। क्रोमियम के अंदर जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है argon four S one three D five. अभी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसमें कितने बच्चों सिक्स, सिक्स कैसे, एक एस में है फाइव डी में है। तो इसमें अगर मुझे बात करूं कि मुझे क्या देखना है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थ्री, तो क्रोमियम पे प्लस थ्री ले जाना पड़ेगा, सी आर प्लस थ्री किया, चेक करते हैं ऑर्गन फोर एस जीरो, एक इलेक्ट्रॉन इधर से गया, दो इलेक्ट्रॉन इधर से निकाले, क्या बचा थ्री डी थ्री। क्या अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थ्री नहीं आ गए बच्चों, आंसर कितना आ गया एन इक्वल टू थ्री आ गया और सी आर प्लस थ्री में आया, इसका मतलब आंसर क्या हो गया फोर्थ ऑप्शन। आंसर क्या हो गया फोर्थ ऑप्शन। बाकी ऑप्शन में चेक कर सकते हैं हम क्या आ रहे, मेथड बिल्कुल सेम चलेगा। ठीक है बच्चों, next question, H E plus की द्वितीय कक्षा तथा L I plus two ion की तृतीय कक्षा की त्रिज्या का अनुपात बच्चों पूछा है। तो बच्चों रेडियस के लिए जो फॉर्मूला होता है R N proportional to N square upon Z होता है, नहीं बताओ, जहां पर एन और जेड दोनों क्या कर रहे, वेरी कर रहे। आप देख लो हीलियम और लिथियम जेड चेंज हो गया, और जो सेल नंबर है वो भी देख सकते हो, इधर चल रहा है आपका सेकंड, इधर चल रहा है बच्चों थर्ड। ठीक है, तो वन बाई वन वैल्यू रखते हैं हम आर एन। तो पहले मैं लिखा R H E plus upon R L I plus two, एच ई प्लस के लिए एन स्क्वायर जेड क्या होगा, द्वितीय कक्षा है तो एन स्क्वायर हो गया टू का स्क्वायर अपॉन जेड टू, क्योंकि हीलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है two. L I plus two के लिए तृतीय कक्षा है तो एन हो गया थ्री का स्क्वायर और जेड इसका होता है थ्री। देखो बच्चों आंसर क्या आया, टू से टू गया, थ्री से थ्री, इधर क्या हुआ टू बाय थ्री, आंसर क्या हो गया two is to three. Answer क्या है बच्चों two is to three. Clear बच्चों, आंसर हो गया second option. Next question sixty four, which of the following transition in hydrogen atom result in absorption of energy? Energy का क्या होना चाहिए बच्चों, अवशोषण। तो हम बात करते हैं सिंपल, जब इलेक्ट्रॉन निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में जाता है तो ऊर्जा का अवशोषण होता है, लेकिन उच्च ऊर्जा स्तर से जब निम्न में आता है तो होता है ऊर्जा का उत्सर्जन। वही हमें चेक करना है। देखिए हम यहाँ पर वन बाय वन, तो थ्री टू वन, बच्चों इलेक्ट्रॉन कहाँ से आ रहा है, थ्री से वन, उच्च ऊर्जा स्तर से कहाँ पर आया, निम्न में, मतलब ऊर्जा का क्या होगा, उत्सर्जन। इधर फोर टू टू अगेन ऊर्जा का उत्सर्जन, फाइव से थ्री उच्च से निम्न में आ रहा है, क्या होगा, ऊर्जा का उत्सर्जन। वन से थ्री में आया, क्या हुआ, lower to higher energy orbit में जा रहा है, तो क्या होगा यहाँ पर, ऊर्जा का अवशोषण होगा, एनर्जी का एब्जॉर्प्शन होगा। आंसर हो जाएगा बच्चों क्या, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है, a beam of frequency nu incident on metal surface eject out electron having kinetic energy Ke and suitable graph आपसे पूछा है। तो बच्चों काइनेटिक एनर्जी और फ्रीक्वेंसी के बीच में ग्राफ आपसे पूछा है। वैसे इसके लिए ग्राफ हम डायरेक्टली याद भी रखते हैं, लेकिन मैं निकालना दिखा देता हूँ कैसे निकालते हैं। जो हमारा फॉर्मूला होता है E equal to W plus K E. तो बच्चों के ई को मुझे क्या ले जाना है, वाई एक्सिस पे, तो मैंने के ई को एक साइड किया और E माइनस डब्ल्यू, ई की जगह बच्चों वैल्यू रख दी मैंने H nu minus H nu naught, ये हो गया के ई। इसको ध्यान से देखिए बच्चों तो क्या हुआ, काइनेटिक एनर्जी वाई एक्सिस पे आ गई, फ्रीक्वेंसी जो है वो है हमारी किस पर, एक्स एक्सिस पर, फ्रीक्वेंसी आ गई एक्स एक्सिस पर, और जो एच है, जो बच्चों एच है वो किस चीज़ को बता रहा है, स्लोप को, और स्लोप क्या हो गई, पॉजिटिव, और सी क्या आया बच्चों, सी जो आ रहा है वो क्या दिख रहा है, नेगेटिव। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ग्राफ कैसा बनेगा, आप खुद सोचो बच्चों, जिसके अंदर सी नेगेटिव हो और स्लोप पॉजिटिव हो, तो ग्राफ बच्चों इसका कुछ ऐसा नहीं आता है। अगर ये y है, ये x है, तो ग्राफ बच्चों कैसे होगा, कुछ इस टाइप का। ग्राफ देखिए तो कौन सा मिला मुझे बच्चों, थर्ड ऑप्शन। ग्राफ कौन सा आ गया बच्चों, थर्ड ऑप्शन। ये जो वैल्यू होती है ये होती है बच्चों क्या, न्यू नॉट. कौन सी वैल्यू होती है, न्यू नॉट. क्लियर बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है energy of an electromagnetic radiation is 62 electron volt per quanta. Wavelength आपसे पूछिए बच्चों, क्वेश्चन क्या पूछा, वेवलेंथ। इसके लिए बच्चों फॉर्मूला बहुत सिंपल सा, E equal to H C by lambda. आपको E दे रखा है, लैम्डा निकालना है, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड, लेकिन यूनिट को हम देखें तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में और आंसर चाहिए मुझे नैनोमीटर में। तो इसके लिए एक छोटा सा फॉर्मूला और चलता है, E इलेक्ट्रॉन वोल्ट इधर होता है 1240, लैम्डा जो हम लेते हैं यहाँ पर, ये लैम्डा निकल के आएगा किसमें, नैनोमीटर। आइए वैल्यू रखते हैं इसमें, lambda in nanometre 1240 upon E। E कितना देखा बच्चों, 62। 62 से इसको हम बच्चों हम डिवाइड करें, ये 20 टाइम का जाएगा, आंसर आ गया 20 नैनोमीटर। आंसर क्या हो गया सीधा बच्चों आपका 20 नैनोमीटर। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है possible set of quantum number for the last electron of oxygen atom. Oxygen atom के लास्ट इलेक्ट्रॉन के लिए बच्चों हमें क्या पूछा है, क्वांटम नंबर। तो ऑक्सीजन का कॉन्फ़िगरेशन हम जानते हैं one S two, two S two, two P four. Configuration लिखते हैं one S two, two S two, two P four. तो इसके लिए मुझे क्वांटम नंबर बताने। तो बच्चों यहाँ से दो चीज़ तो मुझे डायरेक्ट दिख रही है कि एन हो गया 2, एल कितना हुआ 1, पी के लिए एल कितना होता है 1। आइए सबसे पहले इन्हीं को चेक करें, एन इक्वल टू 2 कहाँ पर है बच्चों, फर्स्ट में नहीं है, तो ये तो रॉन्ग हो गया। इधर एन इक्वल टू 2 सभी में दिया है, तो चलिए अब देखना है L equal to 1, L equal to 1 यहीं पर है, यहाँ पर हट गया, यहाँ पर हट गया, तो ये थर्ड फोर्थ नहीं होगा। आंसर कौन सा आ गया बच्चों आपका, सेकंड, क्योंकि देख लो एन हो गया 2, एल इक्वल टू 1, एम कोई भी हो सकता है, प्लस वन माइनस वन जीरो कुछ भी हो सकता है, एस प्लस हाफ माइनस हाफ कुछ भी चलेगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68, निम्नलिखित में से कौन सा सम इलेक्ट्रॉनीय युग्म नहीं है, मतलब आइसो इलेक्ट्रॉनिक पेयर, ये हमें देखना है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक का मतलब बच्चों टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हम क्या कहेंगे, सेम होनी चाहिए। तो चेक करते एफ माइनस में इलेक्ट्रॉन बच्चों कितने हुए, 10, ओ माइनस टू में भी 10, तो ये तो क्या हो गया, आइसो इलेक्ट्रॉनिक पेयर हो गया। अगेन ए एल प्लस थ्री में भी बच्चों कितने हुए इलेक्ट्रॉन, 10, नियॉन में भी इलेक्ट्रॉन 10, तो ये भी आंसर नहीं होगा, ये भी हमारा आइसो इलेक्ट्रॉनिक पेयर है। सी ओ, सी ओ में कार्बन में होते हैं बच्चों 6, ऑक्सीजन में कितने होते हैं 8, आंसर कितना आया 14। एनओ प्लस में देखिए नाइट्रोजन में 7, ऑक्सीजन है ऑक्सीजन में 8, लेकिन प्लस चार्ज है इसलिए माइनस का 1, ये भी कितना आ गया 14। बचा last option NO and N two. Directly देख लो, एनओ के अंदर बात की जाए तो बच्चों इलेक्ट्रॉन कितने हुए, एनओ में 7 प्लस 8 कितना आया 15, और इस एन टू में कितना आएगा 7 प्लस 7 14। तो आंसर कौन सा हुआ बच्चों, फोर्थ। बाकी सभी आइसो इलेक्ट्रॉनिक पेयर है, लेकिन जो फोर्थ ऑप्शन है वहां पर इलेक्ट्रॉन का नंबर सेम नहीं आया, आंसर हो गया फोर्थ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कोणीय संवेग का अनुमेय मान नहीं है? Permissible value of angular momentum बच्चों आपसे पूछी है। तो बच्चों एक फॉर्मूला हम पढ़ते हैं, M V R equal to N H upon two pi, और एन की वैल्यू क्या होती है यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव इस टाइप से चलती है बच्चों, ठीक है। तो ये तो बात हुई किसकी बच्चों कि किस तरह से जो है फॉर्मूला काम करता है, M V R equal to N H upon two pi, और एन क्या है यहाँ पर। अब हमें एन की वैल्यू देखनी है, तो first option point five H upon pi, तो बच्चों क्या मैं इसको क्या करूँ, N H upon two pi के इक्वल करते जाते, एन की वैल्यू चेक कर लेते। वैसे ये डायरेक्टली भी दिख रहा है, पॉइंट फाइव को मैं क्या लिख सकता हूँ, वन बाई टू, तो एच अपॉन टू पाई सीधा दिख गया। इसका मतलब इसमें एन की वैल्यू कितना चली, वन, तो ये तो परमिसिबल हो गया, मतलब ये आंसर नहीं है। एच अपॉन पाई इसके अंदर बच्चों चेक करना है, तो यहाँ पर एन कितना चल रहा है, टू, एन कितना चल रहा है, टू। कैसे पता चल रहा है बच्चों, क्योंकि एच अपॉन टू पाई है और उसको अगर टू से मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो टू दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, मतलब एन की वैल्यू अगर टू रखता हूँ, टू से टू गया, एच अपॉन पाई दिख गया मुझे। थर्ड ऑप्शन देखो one point five H upon pi, ये भी डायरेक्ट दिख रहा है बच्चों, वन पॉइंट फाइव को मैं थ्री बाई टू लिख सकता हूँ सीधा, एन की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री, मतलब ये भी हमारा आंसर नहीं है। फोर्थ ऑप्शन को देखिए बच्चों, one point two five H upon five, इसको पूरा सॉल्व करते हैं। चलो तो इसको इक्वल किया मैंने, N H upon two pi equal to one point two five H upon pi, H upon pi से एच अपॉन पाई गया बच्चों, और एन इक्वल टू देखो कितना है, one point two five into two मतलब टू पॉइंट फाइव जीरो, और ये वैलिड नहीं है। एन की वैल्यू हमेशा क्या होगी, वन टू थ्री फोर इस टाइप से चलेगी। तो आंसर क्या हुआ बच्चों, फोर्थ। आंसर क्या हुआ हमारा, fourth. Next question, D X Y कक्षक में कोणीय नोड, मतलब क्या पूछा आपसे, एंगुलर नोड बच्चों आपसे पूछ रहा है। एंगुलर नोड के लिए बहुत सिंपल फॉर्मूला कहते हैं, सीधा एल जो होता है वही क्या होता है, एंगुलर नोड। तो डी एक्स वाई के लिए एल कितना हुआ, डी एक्स वाई के लिए एल की वैल्यू होती है बच्चों टू, आंसर क्या आ गया, टू। बिल्कुल इजी क्वेश्चन बच्चों एकदम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन है statement, cathode rays are positively charged particle. पहला स्टेटमेंट ही रॉन्ग बोल रहा है बच्चों, देखो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं या नेगेटिवली, आंसर आता है क्या, नेगेटिवली चार्ज, ठीक है, पहला स्टेटमेंट रॉन्ग। नेक्स्ट क्या दिया statement two, characteristic of cathode rays are independent of the material of electrode.
and nature of gas present in cathode rays. तो बच्चों ये बात बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जब हम बात करते हैं कैथोड रेज के लिए ई बाई एम जो होता है, जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी आप कह सकते हो, तो वो क्या होता है, जो इलेक्ट्रोड है उसके मटेरियल से इंडिपेंडेंट रहता है, वो किसी का भी हो कोई प्रॉब्लम नहीं। इवन अंदर गैस कोई सी भी आप लो तब भी ई बाई एम की वैल्यू क्या होती है, फिक्स रहती है। तो हमारा आंसर क्या जाएगा बच्चों, दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, देखा जाए पहला तो रॉन्ग हो गया और सेकंड करेक्ट है। तो first statement false, second statement क्या होगा, true. Final answer fourth option. Answer कौन सा हुआ बच्चों, fourth option. Next question, question है maximum energy among the following orbitals is of. Two S orbital दिया है हाइड्रोजन का, टू एस ही दिया है लिथियम, टू एस दिया है सोडियम, टू एस दिया है पोटेशियम। तो बच्चों एनर्जी की हम बात करें, E proportional to minus Z square upon N square चलता है। तो अगर हम बात करें एन की वैल्यू जब बढ़ती है तो एनर्जी की वैल्यू भी क्या होती है, इंक्रीज होती है। एनर्जी की वैल्यू क्या हुई, इंक्रीज। तो एन तो सेम चल रहा है सब में। अब हमने क्या देखा कि जेड पे क्या होगा, तो बच्चों जेड की वैल्यू जब बढ़ेगी तो एनर्जी की वैल्यू डिक्रीज होती है। आप माइनस साइन को लेके बात करेंगे बच्चों, देख लो एन में भी माइनस साइन को कंसीडर किया है तभी रिलेशन आएगा। तो जेड की वैल्यू जितनी बढ़ेगी एनर्जी क्या होगी, डिक्रीज। मुझे चाहिए मैक्सिमम एनर्जी, इसका मतलब जेड क्या होना चाहिए, जेड जो मिनिमम है तो एनर्जी क्या हो जाएगी, ये मैक्सिमम होगी या नहीं। तो आंसर क्या आ गया आपका, two S orbital of hydrogen. Answer क्या हुआ, two S orbital of hydrogen. Clear बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है normality of H two S O four when nine point eight gram H two S O four is dissolved in water to form two litre of aqueous solution. तो बच्चों नॉर्मेलिटी का सीधा फॉर्मूला अप्लाई करें हम, क्या होता है, mole upon volume of solution litre into N factor, या सीधा कह सकते हो gram equivalent upon volume of solution. तो मैंने लिया मोल, मोल कितना हुआ 9.8 में डिवाइड करेंगे 9.98 का, ये क्या हुआ बच्चों मोल, और वॉल्यूम दे रखा है 2 लीटर, लीटर में चाहिए, और N factor H two S O four के लिए कितना होता है 2, N factor H two S O four का होता है 2। तो बच्चों आंसर क्या है देखो, 2 से 2 कैंसिल आउट, 9.8 से 98 ये कितने टाइम गया, 10 टाइम, 1 बाई टेन जिसको मैं लिख सकता हूँ 0.1। क्लियर बच्चों, आंसर क्या हुआ फोर्थ ऑप्शन, आंसर होगा हमारा फोर्थ ऑप्शन 0.1। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है point one mole H three P O four में उपस्थित ऑक्सीजन परमाणुओं के मोलों की संख्या। बच्चों क्वेश्चन बहुत easy, H three P O four है, हाँ बच्चों क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन बिल्कुल इजी कि point one mole H three P O four में उपस्थित ऑक्सीजन परमाणु की मोलों की संख्या बतानी है। तो point one mole H three P O four, अगर मैं इसको वन मोल लेता हूँ तो इसमें ऑक्सीजन कितने हुए, फोर मोल। तो ये अगर पॉइंट वन हो जाता है तो बच्चों ये भी कितना हो जाएगा, क्या ये पॉइंट फोर नहीं होगा? आंसर सीधा यूनिटरी मेथड से हम अप्लाई करेंगे। आंसर कितना आ गया, पॉइंट फोर मोल। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पात्र में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के समान द्रव्यमान उपस्थित है और मिश्रण में आपसे पूछा है एच टू का मोल परिभाज्य, मतलब क्या दे रखा है, equal mass of H two and O two और मोल फ्रैक्शन पूछा है बच्चों एच टू का। तो बच्चों इक्वल मास है H two and O two, आप कुछ भी इसमें कंसिडर कर सकते हो, x gram, one gram, two gram, जो आपकी मर्जी हो। मैं बच्चों कैलकुलेशन को इजी करने के लिए मैंने थर्टी टू ग्राम इसमें कंसिडर किया। तो मोल कितने बनेंगे बच्चों, मोल थर्टी टू में डिवाइड करूंगा मैं, टू का कितना हुआ सिक्सटीन, और इधर थर्टी टू में डिवाइड किया थर्टी टू, आंसर वन। तो मोल आ गया सिक्सटीन और इधर आया वन। मुझे चाहिए क्या, mole fraction of H two, X H two. Formula क्या होता है, mole of H two upon total mole. Mole of H two कितने हैं बच्चों, सिक्सटीन, और टोटल मोल सिक्सटीन प्लस वन मतलब सिक्सटीन अपॉन सेवनटीन। आंसर क्या हो बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन। इजी क्वेश्चन एकदम, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है mass of one molecule of magnesium carbonate. एक मॉलिक्यूल का मास पूछा है बच्चों M G C O three का, तो M G C O three लिया मैंने, इसका पहले मोलर मास निकाला मैंने, तो मैग्नीशियम होता है बच्चों ट्वेंटी फोर, कार्बन हुआ ट्वेल्व, थ्री ऑक्सीजन फोर्टी एट, ये आया बच्चों आपका सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फोर, एटी फोर आप कह सकते हो ग्राम। ये क्या है बच्चों, ये है पर मोल या मोलर मास। मुझे क्या बताना है, वन मॉलिक्यूल का मास कितने का बताना है, वन मॉलिक्यूल। वैसे आप डायरेक्ट भी कह सकते हो एटी फोर ए एम यू, ये क्या हो गया पर मॉलिक्यूल, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि क्वेश्चन के अंदर जो ऑप्शन है उसमें ग्राम में दे रखा है, तो रिलेशन कोई सा भी यूज करो, ये वाला ये वाला, बस क्या करना है, ये है आपका एटी फोर ए एम यू पर मॉलिक्यूल, तो यहाँ पर ए एम यू की वैल्यू मुझे रखनी पड़ेगी किसमें, ग्राम में। तो वो क्या होती है बच्चों, इसी को लेके चलता हूँ मैं, eighty four into one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम, ये होता है बच्चों वन ए एम यू। इसको मल्टीप्लाई करें बच्चों, हम मल्टीप्लाई करोगे एटी फोर को वन पॉइंट सिक्स सिक्स से, ये बच्चों समथिंग आएगा वन थर्टी नाइन और ये होगा टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर, तो आंसर बनेगा one point three nine into ten की power minus twenty two gram. Answer क्या होगा बच्चों, फोर्थ ऑप्शन। आंसर क्या हुआ, फोर्थ ऑप्शन। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है, एक फ्यूल है जिसके अंदर कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट है ओनली, मतलब कोई थर्ड एलिमेंट नहीं है। On burning a small sample of it excess oxygen give 1.32 gram CO2 and 0.36 gram of water. ये बच्चों हमें मिले। तो बच्चों हम जनरल रिएक्शन जानते हैं कि जैसे सी एक्स एच वाई है plus X plus Y Y four O two X C O two plus Y Y two H two O, ये एक जनरल रिएक्शन होती है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा बच्चों, सी ओ टू और एच टू ओ के मोल का रेशियो निकालूंगा मैं। मोल का रेशियो निकालने के बाद एक्स और वाई वाई टू से रिलेट करेंगे, हमारा फॉर्मूला बनकर आ जाएगा। तो देखो सी ओ टू के मोल क्या हुए, सी ओ टू के मोल की अगर बात की जाए क्वेश्चन में तो 1.32 में आप डिवाइड करोगे 44 का, इसको मैंने हटाया, इधर आ गया 100, ये कितना हुआ बच्चों 3 अपॉन हंड्रेड। वही सेम वर्क हमने किया एच टू ओ के लिए। एच टू ओ के लिए कितना देखा है मास 0.36 ग्राम, 0.36 अपॉन 18, डेसिमल हटाया, नीचे कितना आया 100, ये हुआ 2, तो कितना हुआ 2 अपॉन हंड्रेड। इन दोनों का बच्चों रेशियो निकाले तो रेशियो कितना आया बच्चों देखो 3 अपॉन हंड्रेड और 2 अपॉन हंड्रेड का क्या थ्री इज टू टू नहीं दिखाई दिया, रेशियो कितना आया थ्री इज टू टू। इस थ्री इज टू टू को आप सीधा रिलेट करोगे x is to Y by two, तो एक्स की वैल्यू सीधा मैं कह सकता हूँ 3 और वाई बाई टू की वैल्यू है 2, तो वाई बाई टू अगर 2 है तो वाई कितना हुआ 4। तो फॉर्मूला क्या होगा बच्चों सी एक्स एच वाई का, सी थ्री एच फोर। फॉर्मूला क्या आ गया बच्चों सी थ्री एच फोर। ये बिल्कुल शॉर्टकट आप कह सकते हो इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आंसर क्या हुआ आपका सी थ्री एच फोर। क्लियर बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है what volume of oxygen gas is needed to burn completely 200 ml of methane gas under the same condition of temperature and pressure. तो मीथेन गैस के लिए रिएक्शन लिखिए बच्चों, C H four plus O two C O two plus H two O. Reaction को बैलेंस कर देते हैं, इधर मैंने 2 लगा दिया, इधर भी 2 हो गया। क्या रिएक्शन बैलेंस हो चुकी है बच्चों देख लो, इधर कार्बन 1 कार्बन 1 हाइड्रोजन 4, उधर भी 4 हो चुके, ऑक्सीजन इधर कितने बच्चों 4, इधर 2 और ये 2 4 हो गया। तो बच्चों रेशियो देखो वन इज टू टू का रेशियो है या नहीं है, सी एच फोर और ओ टू में रेशियो कितने का है वन इज टू टू, मतलब 1 मोल 2 मोल। अगर ये वॉल्यूम में बात की जाए तो 1 लीटर 2 लीटर, इधर कितना दिया है मुझे 200 एम एल। तो बताओ बच्चों क्या ये 400 एम एल नहीं होना चाहिए, जस्ट डबल हो जाएगा। आंसर क्या आ गया आपका 400 एम एल। क्लियर बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देखो क्या दिया है, एक यौगिक है, एक यौगिक में जो आप कह सकते हो सल्फर का द्रव्यमान प्रतिशत है फोर प्रतिशत और पूछा है आपसे इसका न्यूनतम आणविक द्रव्यमान। क्वेश्चन इंग्लिश में देखें हम, mass percentage of sulphur in a compound is four percent और इसका मिनिमम मॉलिक्यूलर मास पूछा है। तो बच्चों मिनिमम मॉलिक्यूलर मास के लिए कॉन्सेप्ट चलता है सिंपल सा कि जो भी मॉलिक्यूल आप कंसिडर करते हो उस मॉलिक्यूल में उस सल्फर का एक एटम होना चाहिए मिनिमम के लिए। कितना एटम होना चाहिए? एक एटम। तो मैंने कंसिडर किया बच्चों इसका मिनिमम मॉलिक्यूलर मास सपोज करो एक्स से, एक्स ए एम यू, ठीक है। तो एक्स का मैं क्या करता हूँ, फोर परसेंट निकाल दूं मैं, और ये जो है ये क्या होना चाहिए, mass of one sulphur atom. क्या होना चाहिए बच्चों ये, mass of one sulphur atom. तो वैल्यू रखते हैं बच्चों यहाँ पर x into four upon hundred equal to ये हुआ बच्चों थर्टी टू, फोर से ये जाएगा बच्चों एट टाइम, आंसर आ गया कितना, एट हंड्रेड ए। आंसर क्या बच्चों, eight hundred A M U. Clear बच्चों क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किसमें अधिकतम संख्या में न्यूट्रॉन उपस्थित है। न्यूट्रॉन को निकालने के लिए बच्चों सिंपल सा क्या करते हैं, ए माइनस जेड करते हैं, सभी में निकाल देते हैं न्यूट्रॉन। देखो ट्वेंटी माइन जो फोर्टी है, फोर्टी में से ट्वेंटी को माइनस किया, इसमें न्यूट्रॉन कितना आया ट्वेंटी, थर्टी फाइव माइनस सेवनटीन, इधर न्यूट्रॉन कितना आया बच्चों एटीन, फिफ्टी फाइव में से ट्वेंटी फाइव को माइनस करोगे तो बच्चों आया answer thirty, twenty four minus twelve answer twelve. तो मैक्सिमम न्यूट्रॉन कहाँ मिले बच्चों हमें, एम एन के अंदर। आंसर क्या हुआ, सेकंड। ठीक है बच्चों, सिंपल सा फॉर्मूला अप्लाई किया है मैंने, neutron equal to A minus Z, और इसके लिए फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, जो भी सिंबल होता है, जैसे मैंने कहा ट्वेंटी फाइव एम एन और ये फिफ्टी फाइव, आप डायरेक्टली इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करते जाओ। यहाँ पर फिफ्टी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव कितना हुआ, थर्टी, ये हमारा आंसर हुआ। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है एक तत्व के दो समस्थानिक के द्रव्यमान दे रखा है टेन और इलेवन यू, हल्के समस्थानिक के प्रतिशत प्रचुरता दे रखी है, तो तत्व का औसत परमाणु द्रव्यमान आपसे पूछा है। ठीक है बच्चों, तो डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। फॉर्मूला क्या होता है देखो, average atomic mass equal to ten वाले का परसेंटेज बच्चों कितना है ट्वेंटी, तो ten into twenty by hundred plus eleven वाले का कितना हो जाएगा एट्टी परसेंट होगा या नहीं, क्योंकि टोटल परसेंटेज का सम कितना आएगा हंड्रेड। तो अगर हल्के का मुझे दे रखा है ट्वेंटी परसेंट तो भारी वाले का कितना हो जाएगा एट्टी परसेंट, हंड्रेड में से ट्वेंटी को माइनस करेंगे। इसको सॉल्व करते हैं देखो बच्चों आंसर आएगा, ये कितना हुआ आपका ट्वेंटी इंटू टेन, ये हो गया आपका टू हंड्रेड, इधर प्लस एट एट जीरो और नीचे कितना बच्चों हंड्रेड। कितना हुआ बच्चों देखो ये one zero eight zero upon hundred. Answer कितना आया ten point eight zero. Answer ten point eight zero option में मिल गया, सेकंड ऑप्शन ten point eight zero. Clear बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है one point two two zero K G में सार्थक अंकों की संख्या। तो बच्चों इसमें दो रूल अप्लाई हो रहे हैं क्या, एक तो जितने भी आपकी नॉन जीरो डिजिट होती है सभी क्या होती है सार्थक, सभी क्या होती है सिग्निफिकेंट, और जो भी डेसिमल के बाद जो आप कह सकते हो जो राइट साइड की जीरो होती है, जो आप कह सकते हो बिल्कुल एंड की जीरो जिसके बाद आप कह सकते हो जैसे टू के बाद जीरो आई, ये सब क्या होती है सिग्निफिकेंट। हम रूल पढ़ते हैं बच्चों, वहाँ पर कौन सा आता है ये सिग्निफिकेंट बनती है। तो आंसर तो इसका कितना आएगा फोर। इसी के जैसा एक क्वेश्चन मैं सिंपल दिखा देता हूँ। जैसा अगर हम बात करें zero point zero zero one zero two zero zero K G, तो इसमें सिग्निफिकेंट कौन कौन से डिजिट है बच्चों, ये वाले सिग्निफिकेंट नहीं है, ये स्टार्टिंग की भी नहीं है, यहाँ से ये सिग्निफिकेंट होगा, ये भी सिग्निफिकेंट, जो बीच में जीरो होती है दो नॉन जीरो के बीच में वो भी सिग्निफिकेंट होती है, और ये जीरो भी क्या है सिग्निफिकेंट। तो इसका आंसर कितना बनेगा बच्चों फाइव। इसका आंसर कितना हुआ फाइव। तो सिंपल सा क्वेश्चन, रूल बेस्ड आंसर आ गया थर्ड फोर्थ। एटी थ्री क्वेश्चन है law of multiple proportion is not applicable. तो बच्चों लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन के लिए या गुणित अनुपात के नियम के लिए दो तत्व हमें चाहिए, और वो दो तत्व क्या होने चाहिए, एक से अधिक यौगिक बनाने चाहिए। ये हमारी बेसिक कंडीशन। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, एक सीधा देखो फोर्थ ऑप्शन मुझे दिख रहा है, इसमें तत्व क्या है हाइड्रोजन ऑक्सीजन, इसमें है हाइड्रोजन और सल्फर। तत्व यहाँ पर क्या हो चुके हैं, चेंज हो चुके हैं, तो यहाँ पर जो है नियम इस पर अप्लाई नहीं होगा। इधर भी क्या होना चाहिए था, या तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन या इधर हाइड्रोजन सल्फर का कोई यौगिक। जैसे पहले में हाइड्रोजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन ऑक्सीजन, इसमें नाइट्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन, इधर फास्फोरस क्लोरीन, इधर भी क्या है फास्फोरस क्लोरीन। तो आंसर क्या आ गया इसका बच्चों फोर्थ ऑप्शन। क्लियर बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें परमाणुओं की संख्या अधिकतम है? तो बच्चों परमाणु की संख्या देखनी है हमें, तो हमें क्या करना पड़ेगा, मास दिया है, मास से पहले मोल पे जाना पड़ेगा, मोल से अणु मॉलिक्यूल निकालने पड़ेंगे, फिर एटम। तो वन बाय वन जैसे निकालते हैं बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन को देखते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन के लिए बात करें बच्चों तो ये होगा one upon ninety eight into N A into, इसमें टोटल परमाणु एक अणु में कितने हो बच्चों देख लो, सेवन, सेवन से मल्टीप्लाई किया, ये आया फर्स्ट का आंसर। सेकंड के लिए one upon eighteen into N A into three, ये हुआ। थर्ड के लिए one upon फोर्टी एट, थ्री ऑक्सीजन है, मल्टीप्लाई करोगे इसको Na से इंटू थ्री, और वन ग्राम एच टू को बच्चों ध्यान से देखो क्या हुआ, one upon two into N A into two. तो इसका आंसर तो क्या आ रहा है, Na। Na जो है लास्ट वाले का आंसर है। एक बार सभी चेक करें क्या Na कहीं भी पॉसिबल है क्या, इधर सेवन नाइन्टी एट, ये वैल्यू इधर ज़्यादा है, Na से कम होगा, इधर थ्री फोर्टी एट ये भी Na से कम, इधर थ्री एटीन फाइनल Na से कम आएगा ये भी, और ये क्या हुआ टू से टू कैंसिल, आंसर क्या है Na। तो मैक्सिमम किसमें निकला बच्चों, वन ग्राम एच टू में। मतलब कैलकुलेशन हमें कंप्लीट नहीं करनी, हमें कंपेयर करना है, बस कंपेयर करना हमें आना चाहिए। तो कंपेयर किया मैंने सीधा, लास्ट वाले ऑप्शन में देखा मुझे Na, बाकी में Na कुछ ऐसा दिख नहीं रहा, Na के डिवाइड में कुछ ना कुछ वैल्यू आ रही थी, तो वो क्या होंगी, Na से कम होंगी। आंसर आ गया हमारा क्या, फोर्थ ऑप्शन। ठीक बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने मोल इलेक्ट्रॉन का भार 9.1 केजी होगा? Question, how many moles of electron weigh 9.1 KG. तो बच्चों आपको पता है एक इलेक्ट्रॉन का मास 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन के जी होता है। ठीक है, ये हुआ एक इलेक्ट्रॉन का मास। या इसको अगर मैं कहूँ यूनिटरी मेथड में कि वन के जी में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, one upon nine point one ten की पावर माइनस थर्टी वन इलेक्ट्रॉन हो गए। तो बच्चों नाइन पॉइंट वन के जी में क्या होगा, मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको 9.1 से, आंसर आया टेन की पावर माइनस थर्टी वन इलेक्ट्रॉन। लेकिन क्वेश्चन ने इलेक्ट्रॉन नहीं पूछा है, क्वेश्चन ने पूछा है मोल्स में। क्वेश्चन ने किसमें पूछा है, मोल में। तो एक नंबर तो मेरे पास आ चुका है कि नंबर है टेन की पावर प्लस थर्टी वन इलेक्ट्रॉन, लेकिन क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि हमें आंसर मोल में दो। तो बच्चों मोल में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसको डिवाइड करते हैं, टेन की पावर थर्टी वन में डिवाइड किया six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो बच्चों क्या हुआ, ऊपर हम देखें तो ये टेन की पावर कितना रह गया, ये प्लस थर्टी वन और इधर ट्वेंटी थ्री। तो बच्चों ये आएगा आंसर एट और इधर हुआ one upon six point zero two two. ऐसा कोई ऑप्शन है क्या बच्चों, देखो ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो हम क्या करते हैं, टेन की पावर सेवन में एक पावर इधर से ले लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, एक पावर इधर ली तो ten upon six point zero two two, ten की पावर प्लस सेवन, ये कितनी टाइम ज़्यादा देख लो वन पॉइंट सिक्स सिक्स। तो आंसर क्या गया one point six six into ten की पावर प्लस सेवन। तो आंसर हो गया आपका थर्ड ऑप्शन। ठीक बच्चों, ये बच्चों हमारा कंप्लीट हुआ है सेक्शन ए। अब हमारा स्टार्ट हो रहा है यहाँ से क्या बच्चों, सेक्शन बी। ठीक है बच्चों, देखो जो क्वेश्चन नंबर 86 है, mass of sodium hydroxide required to form 500 CC. CC मतलब क्या हुआ बच्चों? एमएल। 1 सीसी क्या होता है? 1 एमएल। तो सॉल्व करते हैं, आपको क्या दे रखा है? मोलरिटी दे रखी है, वॉल्यूम दे रखा है। एम इक्वल टू फॉर्मूला होता है बच्चों mole upon volume in litre. तो फॉर्मूले में वैल्यू रखते हैं 0.2 एन, वॉल्यूम है एम एल में लीटर में चेंज कर रहा बच्चों कितना हो जाएगा? क्या ये 0.5 नहीं हो जाएगा? कितना होगा ये? 0.5। तो एन कितना हुआ बच्चों यहाँ से? 0.2 इंटू पॉइंट फाइव, एन क्या आ गया? 0.1, एन आ गया 0 पॉइंट, मतलब मोल आ गए। चाहिए क्या मुझे? मास ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो mass of NaOH equal to multiply कर दिया इसको मोलर मास से, आंसर हो गया क्या? 4 ग्राम। आंसर क्या आया? 4 ग्राम। ऑप्शन नंबर फोर्थ। ऑप्शन कौन सा हुआ बच्चों? फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट, किस स्थिति में सूत्र द्रव्यमान का उपयोग किया जाता है? तो बच्चों सूत्र द्रव्यमान या फॉर्मूला मास का यूज हम करते हैं जब हमारा कंपाउंड आयनिक होता है। क्या होता है बच्चों? आयनिक। तो आयनिक केस कहाँ दिख रहा है बच्चों हमें? NaCl, CO2, I2, HCl सब इनके अंदर बॉन्ड कौन सा होता है? कोवलेंट। तो इनके अंदर मॉलिक्यूलर मास चलता है बच्चों। तो फॉर्मूला मास किसके लिए यूज हुआ? NaCl के लिए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि एक जो है 200 आप कह सकते हो ml है, 0.1 सॉल्यूशन है AgNO3 का, और इसके अंदर हम 200 ml 0.1 m solution NaCl add करते। कंसंट्रेशन पूछिए बच्चों आपसे नाइट्रेट आयन की, इसकी पूछिए बच्चों नाइट्रेट आयन। तो एक बार रिएक्शन लिखते हैं बच्चों, देखना AgNO3 है प्लस NaCl, इसमें रिएक्शन होगी तो बच्चों क्या मिलेगा? AgCl plus NaNO3, ये हमें मिलने वाला है। ठीक, और ये यहाँ पर दे रखा है AgNO3 कितना है? 200 ml और ये है 0.1 m, ये भी दिया है सेम 200 ml 0.1। तो बच्चों एक चीज़ मुझे दिख रही है, मोल और जो आप कह सकते हो मोलरिटी एंड वॉल्यूम सेम है, इधर भी मोलरिटी एंड वॉल्यूम सेम है, तो इनके मोल भी क्या आएंगे सेम। और हम स्टोइकियोमेट्री से बात करें तो one is to one is to one का रेशियो चल रहा है, इसका मतलब इस जो मोल इसके हैं वही मोल इसके और वही प्रोडक्ट के मोल होंगे, कोई भी इसमें लिमिटिंग रिएजेंट नहीं होने वाला है। इसका मतलब NaNO3 के भी मोल हमें पता चल जाएंगे। बस प्रॉब्लम क्या होगी कि हमें क्या निकालना है, नाइट्रेट आयन की सांद्रता। तो जो वॉल्यूम है बच्चों, वॉल्यूम क्या होगा, दोनों को हमने ऐड किया तो वॉल्यूम कितना हो गया 400 ml, कितना हो गया 400 ml। तो मैं सीधा नाइट्रेट आयन के लिए कंसंट्रेशन निकालनी है, इसका फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ बच्चों। AgNO3 से देख सकता हूँ मैं, 200 इंटू पॉइंट वन ये मैं लिया क्योंकि जो कंसंट्रेशन AgNO3 की है वही किसकी होगी, Ag प्लस की, वही किसकी होगी, नाइट्रेट आयन की। लेकिन जब हमने मिक्सिंग की तो क्या हुआ, वॉल्यूम कितना है हो गया टोटल 400। तो 400 से बच्चों मैंने क्या कर दिया, डिवाइड। कितना हुआ देखो, ये 2 टाइम आंसर 0.1 अपॉइंट टू, क्या ये 0.05 नहीं आएगा बच्चों? आंसर हुआ थर्ड ऑप्शन क्या हुआ, 0.05। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन 56 के जी एन टू है और रिएक्शन लिखी हमने इसकी एच टू के साथ, मिला हमें two N H three. N two का मास देखा बच्चों क्वेश्चन में 56 के जी, इसका मास है 4.8 के जी। ठीक है बच्चों, क्या करें हम, पहले लिमिटिंग रिएजेंट चेक करना पड़ेगा तभी हम बता पाएंगे। लिमिटिंग रिएजेंट चेक करने के लिए मैंने क्या करा, इसमें डिवाइड किया बच्चों किससे, इनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से। लेकिन उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इनको कन्वर्ट करना पड़ेगा किसके अंदर, इनको मोल में। तो 56 में डिवाइड किया 28, वही सेम इधर 2, मोलर मास एच टू का कितना चलता है बच्चों, 2 चलेगा। ये कितने टाइम गया, 2 टाइम, ये 2.4, तो ये हुआ टू इंटू टेन की पावर थ्री, two point four into ten की पावर थ्री। अभी बच्चों ये जो आया है ये केवल मोल आए हैं। लिमिटिंग रिएजेंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इनका जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है इसका है 1, इसका 3, इससे हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो डिवाइड करते हैं बच्चों, देखो इसमें डिवाइड कर दिया 1 से, इसमें डिवाइड किया 3 से, तो ये तो सेम रहा, ये हो जाएगा कितना, 2.4 में डिवाइड करोगे 3 से तो कितना हो जाएगा, 0.8, और ये वैल्यू क्या हो गई, स्मॉल, तो ये वैल्यू क्या हो गई, ग्रेटर। इसका मतलब लिमिटिंग रिएजेंट कौन बना बच्चों, एच टू। लिमिटिंग रिएजेंट कौन बना, एच टू, हाइड्रोजन। अब हाइड्रोजन ही इस पूरी रिएक्शन को क्या करेगा बच्चों, कंट्रोल करेगा। तो हाइड्रोजन से हम रिएक्शन लेके चलते, देखो क्या हुआ, N two plus three H two, two N H three. Hydrogen जो है इसके अंदर बात की जाए बच्चों 6 ग्राम, तो एन टू रिक्वायर्ड है मुझे 28 ग्राम। कितना, 28 ग्राम। सीधा हम मास के टर्म्स में ले गए। तो हाइड्रोजन क्वेश्चन में है कितना, 4.8, तो 4.8 केजी से कितना रिक्वायर्ड होगा, 28 अपॉन 6 इंटू 4.8। ये देखो कितने टाइम गया, 0.8 टाइम, और ये कितना आ रहा है, 22.4 केजी। कितना आया बच्चों? 22.4 केजी। ये जो है N2 का वो मास है जो रिएक्शन में जाएगा। तो लेफ्ट मास कितना बचा बच्चों? लेफ्ट मास 56 में से माइनस कर देंगे बच्चों, 56 माइनस 22.4, तो कितना होगा देख लो, आंसर आएगा बच्चों आपका 33.6 केजी। आंसर क्या हुआ बच्चों? 33.6 केजी, ऑप्शन नंबर फोर्थ। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है टेम्परेचर डिपेंडेंट टर्म्स। तो बच्चों टेम्परेचर पर वो कंसंट्रेशन टर्म्स डिपेंड करती हैं जिनके अंदर आयतन आता है, वॉल्यूम आता है। तो यहाँ पर हम देखें तो मोलरिटी में आयतन या वॉल्यूम नहीं आता है, मोलरिटी में आता है। तो टेम्परेचर डिपेंडेंट कौन बना? मोलरिटी। इसमें भी वॉल्यूम नहीं है, इसमें भी वॉल्यूम नहीं है। आंसर क्या होगा हमारा? सेकंड। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन है हमारा, स्टेटमेंट गिवन है if 4.9 gram of H2SO4 is dissolved in 10 gram H2O, then percentage W by W of H2SO4 solution is 32.88। तो बच्चों पहले हम क्या करते हैं, इसको चेक कर लेते हैं कि जो परसेंटेज वेट बाई वेट है वो ये आ रहा है या नहीं। तो बच्चों परसेंटेज वेट बाई वेट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है mass of solute upon mass of solution into 100। Unit दोनों साइड क्या रखनी है बच्चों? सेम, मतलब ऊपर ग्राम है तो नीचे भी ग्राम होगा, ऊपर केजी तो नीचे भी केजी। तो देखो वैल्यू रखते हैं इसमें 4.9 upon total mass of solution. 4.9 gram बच्चों जो मास है वो है H two S O four का, और 10 ग्राम मास है बच्चों किसका? एच टू ओ का। तो टोटल मास कितना होगा बच्चों ये 14.9 इंटू 100। जब बच्चों इसको हम सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने पर जो आंसर मिलता है वो है 32.88%। इसका मतलब क्या हुआ? फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हुआ बच्चों, ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट क्या कह रहा है? Percentage W by W is unitless quantity. इसका मतलब क्या हुआ कि परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू जो है उसकी यूनिट नहीं होगी, मात्रकहीन जो है आप कह सकते हो एक राशि है या मात्रकहीन मात्रा है। क्यों ऐसा? क्योंकि ऊपर भी आपने मास लिया बच्चों, नीचे भी मास, यूनिट दोनों की सेम है, दोनों क्या है कैंसिल आउट हो जाएँगे और फाइनली कोई भी यूनिट उसकी नहीं बचेगी। तो बच्चों क्या हुआ इसके अंदर? स्टेटमेंट फर्स्ट पहला कथन और सेकंड दोनों करेक्ट है, आंसर जाएगा बच्चों फर्स्ट, कथन फर्स्ट तथा सेकंड दोनों सही। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों कि एक गैसों का मिश्रण है जिसमें Cl2 दिया है और फ्लोरीन, जिनका W बाई W मतलब मास रेशियो दे रखा है one is to seventy six. और क्या पूछा है बच्चों, दोनों गैसों का मोलर अनुपात, मोलर अनुपात मतलब मोल का अनुपात, वही सेम इंग्लिश में बच्चों वही क्वेश्चन है कि मिक्सचर है जिसमें Cl2 और F2 है और इनके मास का ratio one is to seventy six. तो बच्चों मोल का रेशियो निकालना है। तो देखो बच्चों इधर Cl2 इधर फ्लोरीन, और Cl2 के लिए दे रखा है वन और इधर सेवेंटी सिक्स। ये जो बच्चों गिवन है ये क्या है, मास गिवन है। अब मैं मोल में चेंज करता हूँ, तो बच्चों मोल में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इनकी मोलर मास से डिवाइड करना पड़ेगा। तो वन में डिवाइड करेंगे बच्चों कितने का, देखो जो क्लोरीन है, क्लोरीन का खुद का जो है क्लोरीन का मोलर मास होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। कितना होता है बच्चों, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर हम बात करें Cl2 के लिए कितना हो जाएगा ये, Cl2 के लिए बच्चों देखो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव का क्या करना है, डबल करना है, ये आएगा बच्चों आपका सेवेंटी वन। कितना आया, सेवेंटी वन। फ्लोरीन के लिए हम बात करें बच्चों, फ्लोरीन का जो मोलर मास होता है F का वो होता है नाइनटीन, और F2 के लिए हो जाएगा बच्चों कितना, थर्टी एट। तो बच्चों इसको सॉल्व करते हैं, नाइनटीन से ये टू टाइम जाता है, ये गया फोर टाइम, अगेन ये टू टाइम, तो क्या है इधर one upon seventy one is to two. इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो सेवेंटी वन से इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा और आंसर आ गया बच्चों one is to one forty two. Answer आपको मिला बच्चों कौन सा, फोर्थ ऑप्शन। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है suppose the element A and B combine to form two compound A B and A two B three. Point one mole of A B weigh five gram. इसका मतलब ए बी जो है उसका पॉइंट वन मोल कितना है, उसका मास फाइव ग्राम। तो वन मोल ए बी का कितना हो जाएगा, क्या बच्चों मैं टेन से मल्टीप्लाई ना कर दूं, आंसर आ गया कितना, फिफ्टी ग्राम। और ये जो है बच्चों वो क्या है इसका मोलर मास, क्योंकि वन मोल का जो मास होता है वो होता है मोलर मास। तो मैंने सपोज किया ए का एटॉमिक मास ए ही है, बी का भी बी, तो मैं फिफ्टी ग्राम को क्या लिख सकता हूँ, fifty gram equal to A plus B. ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन। सिमिलरली सेकंड देखते हैं क्या दे रहा है, point two five mole of A two B three. तो बच्चों पॉइंट टू फाइव मोल मतलब वन फोर्थ का मास दिया है थर्टी ग्राम, तो वन मोल का कितना होगा, तो वन मोल के लिए कितना जाएगा, थर्टी इंटू फोर। क्यों, क्योंकि ये वन फोर्थ का दे रखा है, point two five one fourth एक चौथाई, तो इसको हम फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर इंटू थ्री कितना हुआ, वन ट्वेंटी ग्राम। और इधर मैं क्या लिख सकता हूँ, टू A plus three B, ये हमारी हुई बच्चों सेकंड इक्वेशन। दोनों को हमें सॉल्व करना है, आंसर आपका इजीली आएगा। दोनों को सॉल्व करते हैं, क्या करें, ऊपर वाली इक्वेशन को मैं टू से मल्टीप्लाई करता हूँ, देखो क्या हुआ, ये हो गया hundred two A plus two B, ठीक है। और क्या करें, ये जो फर्स्ट इक्वेशन, ये सेकंड, ये थर्ड। फाइनली अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, सेकंड में से थर्ड को सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। तो देखो क्या हुआ, टू ए से टू ए गया और वन ट्वेंटी माइनस हंड्रेड कितना आया, ट्वेंटी ग्राम, और इधर three B minus two B कितना बचा, बी। तो बी आ गया बच्चों ट्वेंटी ग्राम, बी कितना आ गया ट्वेंटी। तो ये भी दो जगह है बच्चों, इधर भी है इधर भी, बी कितनी जगह है, दो, ट्वेंटी ग्राम। अब ए निकालना, किसी में वैल्यू रख दो आप, फर्स्ट वाले में रख दो, तो ए प्लस बी, बी कितना है ट्वेंटी इक्वल टू फिफ्टी, तो ए आ गया बच्चों थर्टी। तो आंसर क्या होगा, थर्टी एंड ट्वेंटी, मतलब सेकंड ऑप्शन। आंसर क्या आया, सेकंड ऑप्शन। ठीक बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है match list first with list second and correct option हमें देखना है। तो बच्चों प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर इसमें से किसको बताता है, तो नॉर्मली हम बात करते हैं बच्चों, बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा है कि जो एन होता है वो आता है ऑर्बिट के लिए, एल आता है सबसेल के लिए, और जो एम है वो होता है ऑर्बिटल के लिए। ऑर्बिटल का ओरिएंटेशन बताता है। तो कहीं से भी चेक कर सकते हो, सबसे इजी पहले स्पिन क्वांटम नंबर को देखें। स्पिन क्वांटम नंबर के लिए क्या आएगा बच्चों, स्पिन ऑफ इलेक्ट्रॉन, मतलब डी के लिए क्या हुआ सेकंड, और डी का सेकंड बच्चों सभी में ही दे रखा है, मतलब इससे आंसर नहीं आया। सी देखो magnetic quantum number, magnetic quantum number क्या बताता है, orientation of orbitals in three D. तो सी के लिए हम बात करें, सी क्या हो गया, सी के लिए बच्चों फर्स्ट, सी के लिए फर्स्ट यहाँ पर भी नहीं है, ये हट गया, यहाँ भी नहीं है, ये हट गया, यहाँ भी नहीं है, ये हट गया, ये आ गया। तो आंसर क्या हो बच्चों, फोर्थ। बाकी ऑप्शन को भी चेक कर लो, बी, बी को देखो, azimuthal quantum number, azimuthal quantum number क्या हो गया बच्चों देख लो, बी के लिए फोर दे रखा है, शेप ऑफ ऑर्बिटल बिल्कुल सही है, क्योंकि जब हम बात करते हैं एल इक्वल टू जीरो मतलब एस सबसेल, और हम कहते हैं ये स्फेरिकल होता है, L equal to one P subshell dumbbell shape हम बताते हैं। तो जब हमारा ए है वो किस पे आ गया बच्चों, size and energy of orbit. Answer क्या हुआ, फोर्थ ऑप्शन। आंसर क्या आ गया बच्चों अपना, फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है फोर डी एक्स वाई तथा टू पी एक्स कक्षक में उपस्थित त्रिज्यीय नोड, या आप क्या कह सकते हो रेडियल नोड। तो बच्चों रेडियल नोड निकालने का एक फॉर्मूला होता है N minus L minus one.
तो हम फोर डी एक्स वाई पे अप्लाई करते हैं। देखो कितना आता है, एन कितना इसका फोर, माइनस एल, एल कितना होता है टू, माइनस वन कितना आया वन। डी के लिए एल कितना होता है टू होता है। इधर देखो टू पी एक्स के लिए एन टू, एल कितना हो गया वन, माइनस वन आया जीरो। आंसर हुआ one comma zero. One comma zero कहाँ मिला हमें, फर्स्ट ऑप्शन में। आंसर आ गया फर्स्ट। ठीक बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन परमाणु के अंदर जो बच्चों कक्षकों की ऊर्जा बतानी है। हाइड्रोजन परमाणु मतलब सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम, क्या कहते हैं इसको हम, सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम। और सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम में एनर्जी ओनली डिपेंड करती है किस पर, एन पर। तो एन की वैल्यू से हमें देखना है। तो देखो यहाँ पर क्लियर दिख रहा है सिक्स पी, फाइव डी और फाइव एस इक्वल हो जाएंगे और फोर सबसे कम। आंसर कौन सा हुआ, थर्ड। क्योंकि सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम में बच्चों एनर्जी जो होती है वो ओनली डिपेंड करती है एन पर। आंसर क्या है बच्चों, थर्ड। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन 97 क्वेश्चन है de Broglie wavelength of a particle with mass 10 gram and velocity 1000 metre per second. और क्या निकालना हमें, लैम्डा। सीधा फॉर्मूला लगाएंगे बच्चों, lambda equal to H upon M V. बस सभी की यूनिट क्या रखनी है हमें, एस आई सिस्टम में। तो एच हो गया बच्चों कितना, six point six two six into ten की power minus thirty four. Mass, mass कितना दिया है, 10 ग्राम, तो ग्राम को केजी में कन्वर्ट करेंगे माइनस थ्री, और इधर आ गया वी थाउजेंड। तो क्या हुआ, थाउजेंड से ये थाउजेंड हट गया, मतलब टेन की पावर माइनस चला गया। और इधर क्या रह गया बच्चों, आप देखोगे टेन से डिवाइड करोगे तो पावर क्या हो जाएगी बच्चों, six point six two six into ten की पावर माइनस थर्टी फाइव। आंसर क्या हो गया, six point six two six into ten की पावर माइनस थर्टी फाइव। कौन सा ऑप्शन गया बच्चों, फोर्थ नंबर। ऑप्शन कौन सा हुआ, fourth number. Next question, question है if uncertainty in position and momentum are equal, uncertainty in position आपसे पूछा है बच्चों। तो बच्चों फॉर्मूला होता है delta x into delta P greater than equal to H upon four pi. ये दोनों बच्चों वैल्यू क्या दे रखी है, इक्वल। और पूछा क्या आपसे, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन। तो मैं डेल्टा पी की जगह डेल्टा एक्स रख दूं, तो डेल्टा एक्स रखा मैंने तो क्या बन जाएगा इधर, डेल्टा एक्स का स्क्वायर और ये हो गया एच अपॉन फोर पाई। तो यहाँ से डेल्टा एक्स क्या निकल कर आया, एच अपॉन फोर पाई का अंडर रूट। क्या निकल कर आया बच्चों, एच अपॉन फोर पाई का अंडर रूट। आंसर कौन सा जाएगा बच्चों देख लो, फर्स्ट ऑप्शन दिखाई दिया सीधा, ऑप्शन नंबर क्या हो गया, फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन परमाणु में लाइमन श्रेणी के लिए दीर्घतम तरंगदैर्ध्य किस संक्रमण से होगा? मतलब लॉन्गेस्ट वेवलेंथ पूछा है बच्चों लाइमन सीरीज के लिए। वेवलेंथ क्या है, अगर ज़्यादा होगी तो बच्चों क्या एनर्जी कम नहीं होगी, ऐसा नहीं कहेंगे हम। तो हम क्या कहते हैं लाइमन के लिए ये n इक्वल टू वन है, ये n इक्वल टू टू और एक लिया मैंने n इक्वल टू इनफाइनाइट। तो लाइमन का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन जो आप कह सकते हो हायर एनर्जी लेवल से कहाँ आएगा, n इक्वल टू वन में। तो एक इनफाइनाइट से आए और एक जस्ट टू से आ जाए, तो इस केस में एनर्जी क्या हुई, मिनिमम। एनर्जी मिनिमम तो क्या होगा, वेवलेंथ मैक्सिमम, मतलब लॉन्गेस्ट। तो आंसर क्या आएगा, टू टू वन। आंसर क्या होगा हमारा, फ्रॉम टू टू वन। इनफाइनाइट से वन में तो एनर्जी हो जाएगी मैक्सिमम, तो वेवलेंथ हो जाएगी क्या, शॉर्टेस्ट। क्या हो जाएगी वो, शॉर्टेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है एन के किस न्यूनतम मान के लिए जी कक्षक का अस्तित्व होता है। तो बच्चों हमें जाना है कहाँ पर, जी पर, मतलब सबसेल पर। तो एल इक्वल टू होता है zero to N minus one. और बात की जाए कि जो एल है zero to N minus one, N की वैल्यू अगर इसमें मैं सिंपल में बात करूँ बच्चों फोर अगर रखता हूँ, एक रख के देखते हैं हम, तो एल आता है zero two three, zero one two three, मतलब ये हुआ एस, ये पी, ये डी, ये एफ। इसका मतलब एन अगर फोर है तो एल जो है वो कहाँ तक जा रहा है मैक्सिमम आपके एफ तक। तो एन की वैल्यू अगर मैं फाइव ले लेता हूँ, एन की वैल्यू मैंने फाइव ली, तो बच्चों एल क्या हो जाएगा जीरो टू फोर, और क्या होगा जीरो वन टू थ्री फोर। ये एस, ये पी, ये डी, ये एफ और ये हो जाएगा जी। तो जी जो ऑर्बिटल है वो एग्जिस्ट करेगा कहाँ से, एन इक्वल टू फाइव से। कहाँ से एग्जिस्ट करेगा, एन इक्वल टू फाइव से। ठीक बच्चों, तो ये बच्चों हमारा AIATS का डिस्कशन कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन आपने देखे, क्वेश्चन ओवरऑल बहुत इजी थे। कुछ क्वेश्चन एक डिफरेंट शॉर्टकट मेथड से हमने सॉल्व किए। इन क्वेश्चन के बच्चों अच्छे से प्रैक्टिस करना। नेक्स्ट AIATS में आप इससे ज़्यादा और परफॉर्म करो, उसके लिए बच्चों ऑल द बेस्ट।